प्रदेश में चोरी और लूट पार्ट की घटनाएं आए दिन देखने को मिल जाती हैं इसी बीच रेवाडी CIE को बड़ी काम्यावी हाथ लगी है दरसल रेवाडी में चैन स्नेचिंग और चोरी करने वाले अंतर राज्य गिरो के सदश्यों को पुलिस ने धर दबोचा है पुलिस को आरोपियों से दो देशी कटे, सत्रे जिन्दा कार्तूस और दो बाइक बरामद हुई है वहीं आरोपियों ने 20 चोरी और चैन स्नेचिंग की वारदात भी कुबूल की है आपको बता दे कि लगबग एक साल से रेवाडी में यह गिरोष सक्रिय था आरोपियों पर टहले 20 दंगीन मामले दर्ज थे यह आरोपियों रेवाडी, गुरुग्राम और राजस्थान में भी कई वारदातों को अंजाम दे चुके थे इसके अलावार रेवाडी में भी लगातार चैन स्नेचिंग की घटनाएं हो रही थी आईए बताते हैं आपको DSP अमित भाटिया का इस मामले पर क्या कहना है कल जो हमारी CIA की टीम्स हैं उन्होंने सुपलता काफ़ किया एक गैंको उन्होंने पकड़ा है जो धारू इडाथाना शेत्र है उसमें एक उन्होंने पांच जो संदिक्त विर्थी दे उनको इंटरसेप्ट किया और इंटरसेप्ट करके उन विर्थीयों से पूस्टाच की गई उनकी जो वहिकल्स ते उनकी तलाशी ली गई तो उस दोरान दो जो अवैद हतियार हैं देसी कटे वोम से ब्रामद किये सतरा जो जिंदा कार्तूस है वो ब्रामद किये और दो मोटर साइकल ब्रामद किये इस सम्वन्द में थाना जो धारुएड़ा है उसमें हमने आरम सेट के तहित इन पाचो वेक्तियों को गिरुफतार किया आज मानियन अलम इनको पेश किया जाएगा और इनका कूचित जो प एक समाचो वेक्तियों ने अपनी इन्वोल्मेंट कभूली है जितनी भी जो जुँटेंस मेंचिनग कि जो नो सदस्य हैं और यह अलग-अलग जो रेसिंग बाइक्स हैं उस पर ही आते थे और जो चेंड स्नेचिंग की वारदात है उनको अंजाम देते थे दो-दो के पेर में आते थे और टर्न भाई टर्न यह लोग आते थे तो पांच वियत्नियों को गिरफतार किया है इनोंने हमे उस्ताज के दौरान बतलाया भी है किके कहां कहुंसे किस-किस ना शेतर से किस-किस डेट को इन्होंने चोरी की है, स्नेचिंग की है और रात के समय ग्रया बेदन की वारदाते थी उसमें भी इनकी इंवोल्मेंट आई है पृबदन हम इन्होंने कभूली ग्रया बेदन की जिसमें इन्होंने नाइट बरगलरीस की हैं और उस समंद में भी जो आतर कुछ कन्सर्पन पॉली स्टेशन्स हैं इनको हमें सुचित कर दिया है, वो भी इनको अपनी इंवेस्टिकेशन में शामिल जाज करके, रिकवरी जो है, इंशोर करेंगे, तो कुल मिलाकर इनकी 20 जो वारदात हैं, उसमें इनकी नुवल्मेंट आई है, अभी रिसेट लिही एक जो थाना कसोला शेतर में, रोध जिसमें हमारे पास CCTV फोटेजिस भी आई थी, और जिसमें यही आरोपी शामिल थे उसमें, इन्होंने रात के समय एक घर से चोरी की थी, कुछ गहने और कुछ कैश इन्होंने चोरी किया था, ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ, हमारे चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब कीजिए, धन्यवाद